नमस्कार, CapitalTV का खास शो राहुल का अग्निपथ देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। Rahul Gandhi अपने अग्निपथ पर कर्नाटक के दौरे पर हैं। तारीख पर तारीख देने के बाद आखिरकार Rahul Gandhi Karnatak पहुंच ही गए। कर्नाटक के कोलार में Rahul Gandhi ने एक चुनावी रैली को संबोधित भी किया, पर बड़ी बात ये कि ये वही कोलार है जहां से Rahul Gandhi ने मोदी सरनेम पर विवादित टिप्पणी देकर बुरे फंस चुके हैं और उसी वजह से Rahul Gandhi ने चुनावी रैली का आगाज भी किया। पर बड़ी बात, Rahul Gandhi की इस रैली में कुछ नया नजर नहीं आया। वही घिसे पिटे पुराने बयान, वही अडानी पर आरोप, जनता से बात करने का वही तरीका। Rahul Gandhi को लोकल मुद्दों की कोई फिक्र ही नहीं है और इसी वजह से खबर है कि कर्नाटक कांग्रेस में Rahul Gandhi को लेकर भारी गुस्सा है। साथ ही कांग्रेस ने कोलार सीट पर उम्मीदवार का ऐलान भी कर दिया। पूर्व सीएम सिद्धारमैया को उनके इच्छा के बावजूद उन्हें कोलार से टिकट नहीं दिया गया, जिससे कांग्रेस की मुसीबत बढ़ गई है। तो आज Rahul Gandhi के मिशन कर्नाटक पे ही चर्चा करेंगे। बातचीत के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं CapitalTV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
Rahul Gandhi का कर्नाटक दौरा, क्या कुछ है इसके मायने निकल कर आ रहे हैं?
देखिए, कर्नाटक में तो पहले से ही Rahul Gandhi को रोकने की कोशिश की जा रही थी, लेकिन डीके शिवकुमार ने पहले अनाउंस कर दिया कि Rahul Gandhi, जो कि अभी कांग्रेस के लिए एक हॉट केक बनने की तैयारी कर रहे हैं, जब से उनको दो साल की सजा हुई है और सजा के बाद जब उनकी सांसदी चली गई, उनको घर से निकालने का नोटिस दे दिया गया, तो और इन लोगों ने सोचा कि कर्नाटक में Rahul Gandhi का इस्तेमाल करना चाहिए। लेकिन एक गुट ऐसा है जो डीके शिवकुमार से इत्तेफाक नहीं रखता है। वो लोग सोचते हैं कि अभी तक जितनी भी चुनावी सभाएं हुई है, जितने स्टेट का चुनाव हुआ है, जहां-जहां Rahul Gandhi जाते हैं वो ऐसे विवाद को पैदा कर देते हैं जिसके बाद वहां कांग्रेस में भी विस्फोटक स्थिति होती है और लोगों की नाराजगी भी बढ़ने लगती है। इसलिए पहले कांग्रेस ने यह संदेश दिया था कि Rahul Gandhi वहां जाएंगे तो इससे पहले वो तैयारी कर लें कि कर्नाटक का लोकल फैक्टर क्या-क्या हो सकता है। आप राष्ट्रीय मुद्दों पर कर्नाटक का चुनाव नहीं लड़ सकते और नहीं जीत सकते हैं, और इसलिए लोकल मुद्दों को ध्यान में रखें और अडानी के विवाद में न फंसें, क्योंकि कर्नाटक के लिए कोई बिजनेसमैन के खिलाफ इतने बड़ी मुहिम चलाना वहां के लोगों को पसंद नहीं आता है।
जी। लेकिन कर्नाटक से तो वो बार बार अडानी अडानी ही चिल्ला रहे हैं।
यही समस्या है Rahul Gandhi की कि जब आपको लोकल लीडरशिप ये सलाह दे रहा है, आपको स्टेट की पॉलिटिक्स की जानकारी नहीं है, तो फिर अपने सलाहकारों को ये बताएं कि हम जहां जा रहे हैं वहां के मुद्दे कैसे उठाए जा सकते हैं। यही अंतर है भारतीय जनता पार्टी के नेताओं और कांग्रेस के नेताओं में, बेसिकली Rahul Gandhi में। अगर भारतीय जनता पार्टी की रैलियों को देखें, जबकि अमित शाह भी वहां गए, अमित शाह का दौरा लगातार होता रहा कर्नाटक में, उन्होंने जितनी रैलियां की है उन सारे रैलियों में नेशनल इशू को नहीं उठाया। कर्नाटक की बात की कि कर्नाटक के विकास में भारतीय जनता पार्टी की क्या भूमिका रही है। इस बीच जो उडुपी में विवाद चला उसको इनडायरेक्टली टारगेट किया गया कि कैसे एक वर्ग विशेष है वो चाहता है कि किसी तरीके से भारतीय जनता पार्टी की सरकार को गिरा दें, यहां पर कांग्रेस की सरकार लाएं ताकि उनकी जो तुष्टिकरण की राजनीति है वो जीवित रहे। यानी सारा का सारा मुद्दा, चाहे विकास का हो या लोकल किसी परेशानी का हो, समस्या का हो या फिर कोई बड़ा इशू जो राज्य के स्तर पर चल रहा हो, वो सारे मुद्दे लोकल ही उठाने की कोशिश करते हैं। और उसके बाद जो भारतीय जनता पार्टी के नेता परिवारवाद की राजनीति को खत्म करने की बात करते हैं, वो भी लोकल लेवल पर भी कहीं ना कहीं दिखता है। लेकिन जब Rahul Gandhi से बार-बार ये कहा गया, जब उनकी रैली जो पहले जिसका डेट तय हुआ था कि 5 अप्रैल को होगा, उसके बाद 9 अप्रैल को होगा, 10 अप्रैल की बात हुई, फिर 16 को फाइनल हुई, तो ये सारे के सारे जो डेट थे वो बढ़ाए इसलिए जा रहे थे कि Rahul Gandhi संभल जाएं, समझ जाएं कि यहाँ के लोकल मुद्दों को तवज्जो दें। लेकिन इन्होंने वहां पर जाते ही ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को टारगेट कर लिया। इसके पीछे की सबसे बड़ी वजह यही है कि Rahul Gandhi अभी तक समझ ही नहीं पाते हैं कि केंद्र तक पहुंचने के लिए राज्यों के चुनाव जीतना जरूरी होता है। ऐसा नहीं होता है कि अचानक से आपके लिए अवधारणाएं लोगों की बदल जाएगी और विधानसभा के चुनावों में आपकी हार पर हार होती रहेगी, लोकसभा के चुनाव में अचानक से आपको 250-300 सीटें मिल जाएगी। जब आप इतनी बुरी स्थिति में हैं तो आपको धीरे-धीरे एक-एक कदम आगे बढ़ाना पड़ेगा। लोकल लीडरशिप को यह पता होता है कि यहां पर किन मुद्दों पर जो हमारे राष्ट्रीय नेता हैं वो भी बात करें, लेकिन इनके पास उन मुद्दों की जानकारी नहीं है और न ही ये उन लोगों की सलाह मानते हैं। अब जब डीके शिवकुमार ने ये बातें उठाई थी तो उस तरफ जो दूसरे खेमे में है सिद्धारमैया, उनके समर्थक बार-बार ये कह रहे थे कि सीएम का दावेदारी तो सिद्धारमैया के भी होती है और इसके लिए पहले से ही कांग्रेस वहां पर दो टुकड़ों में बटी हुई है। उसके अलावा जो वहां पर समस्याएं चल रही है कांग्रेस के अंदर, वो डीके शिवकुमार को लेकर है। डीके शिवकुमार पहले से ही Rahul Gandhi से अपनी नजदीकी दिखा रहे हैं, जबकि वहां के लोकल लीडर को लगता है कि जब भी कोई ये तथाकथित आला कमान की बात कर रहे हैं, आला कमान तो ऐसे कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को होना चाहिए, लेकिन जैसे ही कोई आला कमान के नजदीक होता है, यानी कि दूसरे का पत्ता कटने वाला होता है। जितने भी चुनाव स्टेट लेवल के हुए और जहां भी कांग्रेस की जीत हुई है वहां भी यही स्थिति हुई, चाहे मध्य प्रदेश में हो या फिर छत्तीसगढ़ में हो या राजस्थान में हो, हर जगह जो दिल्ली में नजदीकी रहा sonia gandhi Rahul Gandhi का, उसे मुख्यमंत्री बना दिया गया और जो वहां पर ग्राउंड लेवल का काम करता रहा उसे दरकिनार कर दिया गया। यही कारण है कि कांग्रेस में हर राज्यों में गुटबाजी इतनी चरम पर है कि चुनाव अगला होता है उससे पहले ही विस्फोटक स्थिति हो जाती है, चाहे राजस्थान में हो, छत्तीसगढ़ में हो या फिर मध्य प्रदेश में पहले ही सरकार गिर गई हो।
हालांकि कर्नाटक की जनता से Rahul Gandhi ने कुछ वादे किए हैं, वो अपने दर्शकों को बताते हैं। तो कुछ वादे Rahul Gandhi ने कर्नाटक की जनता से किए हैं, वो आपको बता देते हैं। Rahul Gandhi ने ट्वीट कर इसकी जानकारी भी दी है। उन्होंने लिखा है कि प्रधानमंत्री ने दिल भरकर हजारों करोड़ अडानी को दिया, हम दिल भरकर कर्नाटक में हर महीने देंगे। ग्रेजुएट युवाओं को तीन हजार, महिलाओं को दो हजार, दो सौ यूनिट मुफ्त बिजली, गरीब परिवारों को दस किलो चावल। तो ये कांग्रेस की कर्नाटक को चार गारंटी है, जिस पर Rahul Gandhi ने BJP पर ही तंज कसा कि भाजपा की बस एक गारंटी, चालीस प्रतिशत कमीशन। क्या ये गारंटी जो वो दे रहे हैं उससे वो चुनाव जीत पाएंगे?
देखिए, इनकी गारंटी एक ही है और वो 40% कमीशन की बात जो बार बार उठाते हैं कि कर्नाटक में भारतीय जनता पार्टी की सरकार रही और इसके लिए जो टेंडर लिए जाते थे उसमें 40% कमीशन लगता था। ये 40% कमीशन की बात कांग्रेस के समय से ही चली आ रही है। ये कांग्रेस एक ही बात की गारंटी दे सकती है और वो है करप्शन की गारंटी, क्योंकि लोगों को भी ये पता है कि आज जो आप वादा कर रहे हैं 200 यूनिट फ्री बिजली, ये 200 यूनिट फ्री बिजली की अवधारणा केजरीवाल लेके आए और केजरीवाल ने जब फ्री बिजली फ्री पानी का प्रलोभन देना शुरू कर दिया तो उसके बाद कांग्रेस भी हर जगह पर ये फ्री फ्री का राग अलापने लगी है।
उत्तराखंड में भी यही किया था।
उत्तराखंड में भी यही किया, लेकिन उत्तराखंड में कांग्रेस की क्या स्थिति रही? आखिरकार ये फ्री के प्रलोभन से अगर चुनाव जीतना होता तो Rahul Gandhi ने 2019 के लोकसभा चुनाव से पहले क्या दिया था? एक बड़ी गारंटी दी कि जितने भी बेरोजगार लोग हैं सबको पैसा दिया जाएगा, यानी बेरोजगारी भत्ता की तरह एक पेमेंट बेस्ड पर दिया जाएगा, और जिसकी धज्जियां उड़ गई किसी ने उसको तवज्जो नहीं दिया। ये आर्थिक व्यवस्था को देखते हुए कम से कम ये देना चाहिए कि कर्नाटक की जनता क्या चाहती है। आपकी सरकार भी कर्नाटक में रही है, ऐसा नहीं है कि Rahul Gandhi की पार्टी कर्नाटक में कभी सत्ता में ही नहीं रही है। वहां पर से अभी जो सिद्धारमैया हैं, पूर्व मुख्यमंत्री हैं, उसके बाद जब सरकार बनी जेडीएस और कांग्रेस की, तो उस समय भी करीब करीब 14 से 17 महीने की सरकार में इन लोगों ने क्या किया, लोगों ने देखा। उसी के बाद सरकार इनकी गिरी है, इनके विधायक खुश नहीं थे। तो अब Rahul Gandhi अगर ये जो चार गारंटी दे रहे हैं, क्या वहां के लोग इससे इत्तेफाक रहते हैं? क्या ये वहां के लोगों के मैनिफेस्टो में होगा? क्या वहां के लोकल लीडरशिप ये चाहते हैं कि ऐसी घोषणाएं करें जिससे लोगों को लगे कि ये बड़े-बड़े वादा कर सकते हैं, काम नहीं कर सकते हैं?
लेकिन इन गारंटियों के साथ ही मोदी जी पे तंज कसना, अडानी को लेकर हमला बोलना, क्या ये मुद्दा इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि हर जगह वो जा रहे हैं तो सिर्फ अडानी अडानी चिल्ला रहे हैं? क्या मुद्दों की कमी हो गई है क्या Rahul Gandhi के पास?
Rahul Gandhi के पास मुद्दों के ही नहीं, अक्ल की भी कमी है। बेसिकली जब कोई राष्ट्रीय स्तर का नेता ये सोच ले कि हम हर जगह पर जाकर वही बात बोलेंगे जो हमारे प्रधानमंत्री बनने के दौड़ की स्थिति में ये मुद्दा जीवित रहना चाहिए, तो फिर उन मुद्दों के, के क्या हालत होते हैं ये अलग-अलग चुनावों में देखने को मिल गए हैं।
जी, अब इस पे अगर अडानी ग्रुप कोई एक्शन ले लेगा तो फिर मोदी पे चिल्लाएंगे।
अडानी ग्रुप तो एक्शन लेने वाला है। जिस तरीके से सावरकर के मुद्दे पर Rahul Gandhi फंसे हुए हैं, इतने दिनों तक तो लग रहा था कि हमने वीर सावरकर के बारे में बोला, सावरकर की बात की, अभी तक कोई सामने आकर सावरकर के मुद्दे पर हमारे खिलाफ मुकदमा नहीं किया। लेकिन फिर सावरकर के पोते सामने आए, कहे अब बहुत हो गया, अब इसके बाद आगे हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। उसी तरीके से अडानी ग्रुप में भी ये चल रहा है कि धीरे-धीरे ये देखो, जब तक ये राजनीतिक रंग में सिर्फ रंगा हुआ रहेगा तब तक थोड़ा हम इनको छूट दे सकते हैं, लेकिन अब धीरे-धीरे ये हर जगह जाकर हमारी कंपनी को बदनाम कर रहे हैं। तो बदनाम करना इनकी जो फितरत बन गई है, किसी के मान को हानि पहुंचाना, अब मानहानि का मुकदमा होगा। और अडानी अगर केस करेगा तो Rahul Gandhi क्या, पूरी congress party मिलकर भी उसकी भरपाई नहीं कर पाएगी।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो गारंटी भी दे रहे हैं फिर भी अडानी पर तंज कस रहे हैं। Rahul Gandhi के पास बस विपक्ष को घेरने का मुद्दा एक ही बच गया है, वो है सिर्फ अडानी का। कर्नाटक से भी Rahul Gandhi इसी मुद्दे पर पीएम मोदी पर बरसे। Rahul Gandhi ने कहा कि उन्होंने संसद में कहा था कि अडानी की एक शेल कंपनी है। उन्होंने सवाल भी किया कि बीस हजार करोड़ रुपए का मालिक कौन है। साथ ही ये भी कहा कि इतिहास में पहली बार बीजेपी सरकार ने संसद नहीं चलने दी। आमतौर पर विपक्ष संसद को चलने से रोकता है, तो बार-बार अडानी को घेरना लगता है बहुत जल्द Rahul Gandhi को महंगा पड़ने वाला है। आप अपनी राय कमेंट करके जरूर लिखें। देखते रहिए CapitalTV. नमस्कार।